क्या होगा आज जब दो टॉप की टीम्स टकराएंगी एक दूसरे से? एक ने ऊपर से टॉप तो दूसरे ने नीचे से टॉप किया है। Hello, welcome back to our channel और आज हम फैंटेसी टीम analysis करने वाले हैं मैच नंबर 51 गुजरात वर्सेस मुंबई का, जो कि शाम साढ़े सात बजे से ब्रेबॉर्न स्टेडियम मुंबई में खेला जाएगा। इसमें हम प्लेयर्स के फैंटेसी पॉइंट्स, ग्रैंड लीग में सेफ और रिस्क पिक्स के साथ साथ कैप्टन एंड वाइस कैप्टन के ऑप्शंस पर भी analysis करेंगे, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। पिच रिपोर्ट। पिच बैट्समैन और बॉलर्स दोनों को फायदा देती है। जनरली यहाँ पर टॉस जीतकर पहले बॉलिंग ली जाती है ताकि चेज हो सके, और अगर आप लास्ट के तीन चार मैचेस देखें तो यहाँ पर बहुत बड़े स्कोर्स नहीं बने हैं, यानी कि जो बैट्समैन है वो स्ट्रगल करते हुए दिखाई दिए हैं। एवरेज फर्स्ट इनिंग्स स्कोर 150 से 160 के बीच है। अब पिच का एवरेज स्कोर भले ही कम हो, लेकिन आप फैंटेसी क्रिकेट में भरपूर कमा सकते हो, क्योंकि मैं बात कर रहा हूं हमारी ऐप iGamio की। iGamio लाया है वीकली इन्वेस्टमेंट लीडर बोर्ड, जो होगा केवल एक वीक के लिए। इसके बाद होंगे विनर्स अनाउंस्ड। पूरे week small league leader board contest खेलो, ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेस्ट करके खेलो और लीडर बोर्ड को टॉप करो। मिनिमम इन्वेस्टमेंट अमाउंट रुपीज़ हंड्रेड है। फर्स्ट विनर को मिलेगी Yamaha R one five, second winner को आईफोन थर्टीन प्रो, थर्ड विनर को one plus ten pro and so on. यानी कि जो आगे के विनर्स हैं उन्हें क्या मिलेगा वो आप अपनी स्क्रीन के ऊपर जो इमेज है उसमें देख सकते हैं। Download iGamio from the description. अब आता है वेन्यू का रिव्यू। गुजरात ने यहाँ पे दो मैचेस खेले हैं और दोनों ही मैचेस चेस करते हुए जीते थे। वहीं मुंबई की अगर बात करें तो उन्होंने भी यहाँ पर दो मैचेस खेले और दोनों ही हारे हैं। एक और फन फैक्ट आप कह सकते हैं कि मुंबई ने अभी तक एक ही मैच जीता है और वो राजस्थान के सामने जीता है। अब आता है सबसे ज़्यादा फैंटेसी पॉइंट्स खींचने वाले सुरमा। इसमें हम वही लास्ट फाइव मैचेस के हिसाब से देखेंगे। सबसे पहले गुजरात की बात करते हैं तो डेविड मिलर टॉप पे हैं 286 पॉइंट्स के साथ। फिर आते हैं मोहम्मद शमी 270 पॉइंट्स, फिर साहा 258 पॉइंट्स, फिर राशिद खान 210 पॉइंट्स, फिर जोसेफ 176 पॉइंट्स। मुंबई की बात करते हैं तो तिलक वर्मा टॉप पे हैं 285 पॉइंट्स के साथ। फिर आते हैं सूर्य कुमार यादव 263 पॉइंट्स, फिर जयदेव उनदकत 214 पॉइंट्स, फिर पोलार्ड 203 पॉइंट्स और फिर डैनियल सैम्स 193 पॉइंट्स। अब आता है एक और नया सेगमेंट जो मैं कल ही लाया था, frequent captain vice captain at this venue. इसका मतलब ये है कि इस वेन्यू पे किसे कैप्टन और वाइस कैप्टन ज़्यादा चुना गया है। तो सबसे पहले Ishan Kishan one time in two matches, दो मैचेस में एक बार इन्हें चुना गया है। राशिद खान को भी दो में से एक बार चुना गया है और शुभमन गिल को भी one time in two matches चुना गया है। अब आता है top performers at this venue. Gujarat की सबसे पहले बात करते हैं तो गुजरात ने यहाँ दो मैचेस खेले हैं, इसमें टॉप परफॉर्मर्स कौन थे? तो शुभमन गिल, 96 रन्स की शानदार पारी उन्होंने खेली थी, चार रन से वही चूक गए थे, सेंचुरी डिजर्व करते थे। ये एकमात्र मैच था जिसमें ये सबसे बढ़िया खेले हैं और सबसे अच्छी वो कहते हैं ना कि लय के साथ खेले हैं। दूसरा राशिद खान, चार विकेट्स इन्होंने लिए हैं इस वेन्यू पे, तो ओवरऑल कह सकते हैं आप कि इनका प्रदर्शन यहाँ पर अच्छा रहा है इस वेन्यू पे। फिर मुंबई की बात करते हैं तो मुंबई ने भी दो मैचेस खेले हैं, उसमें टॉप परफॉर्मर्स कौन थे? तो सबसे पहले ईशान किशन, ताबड़तोड़ इक्यासी रन की पारी आई थी उनकी और एकमात्र यही सबसे लंबी और अच्छी पारी इनकी आई है ईशान किशन की इस पूरे सीज़न में। दूसरे हैं तिलक वर्मा, स्मॉल कॉन्ट्रीब्यूशंस दिए हैं इन्होंने यहाँ पे इस वेन्यू पे। स्मॉल का मतलब ये है कि इतने इंपॉर्टेंट रन्स बनाए हैं इन्होंने कि जो आपको फैंटेसी पॉइंट्स भी दे देते हैं और साथ ही मुंबई के लिए इन्होंने एक अच्छा काम किया है। अब Grand League के लिए यहाँ पर हम दो कैटेगरीज ले रहे हैं, एक में होंगे मैच के सेफ पिक्स और दूसरे में होंगे रिस्की पिक्स। रिस्की मतलब ये है कि अगर दिन अच्छा हुआ तो ये धमाल मचा सकते हैं, ये गेम चेंजर बन सकते हैं। सेफ पिक्स की बात करते हैं तो सबसे पहले अनडाउटेडली सूर्य कुमार यादव आ, अच्छी लय में है, पिछले मैच में भी जो है इन्होंने हाफ सेंचुरी बनाई थी, तो आप कह सकते हैं कि मतलब जो मुंबई की जो गाड़ी है वो काफ़ी हद तक इनके ऊपर निर्भर करती है, तो ये सेफ पिक ज़रूर होंगे। दूसरे तिलक वर्मा, वही है कि सूर्य कुमार यादव का जो साथ दिया है मुंबई की बैटिंग में तो वो तिलक वर्मा ने ही दिया है। ये मिडल ऑर्डर दोनों मिलके अच्छे से संभाल रहे हैं, तो डेफिनेटली तिलक वर्मा जो है आपके सेफ पिक हो सकते हैं। तीसरे तेवतिया, तेवतिया का नाम मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि अभी आप लास्ट के दो तीन मैचेस देखेंगे तो इनकी इंपॉर्टेंट जो नॉक्स आ रही हैं वो जैसे कि चालीस रन और चालीस रन से अबव वाली जो नॉक्स हैं और वो मैच विनिंग नॉक्स आ रही हैं इनकी और अच्छे स्ट्राइक रेट के साथ आ रही है। तो मुझे कहीं ना कहीं ये लगता है कि जब भी ऐसा मौका आएगा जहाँ पर मैच को फिनिश करना है तो आप तेवतिया के ऊपर भरोसा कर सकते हैं, वो आपको फैंटेसी पॉइंट्स देंगे। चौथे मोहम्मद शमी, मोहम्मद शमी का भी यही है कि लास्ट के अगर आप मैचेस निकालेंगे तो वही है कि कंसिस्टेंटली ये आपको फैंटेसी पॉइंट्स तो देंगे ही, मतलब एक विकेट एक विकेट से ज़्यादा इनको मिलता ही मिलता है, तो डेफिनेटली ये आपको फैंटेसी पॉइंट्स देंगे और ये सेफ पिक होने चाहिए। रिस्की पिक्स की बात करते हैं तो मुझे लगता है रिद्धिमान साहा। साहा इसलिए कह रहा हूँ मैं क्योंकि एक तो क्या है कि अभी अभी ये थोड़ी सी लय इन्होंने पकड़ी है अपनी बैटिंग में और इसके बाद ये है कि ये हर मैच में कुछ ना कुछ रन्स कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, इक्कीस रन उनतीस रन वगैरह इस टाइप से, तो जो आपके फैंटेसी पॉइंट्स जो है उसमें ये अच्छा एड ऑन कर सकते हैं। और हाँ, इनको अगर आप कैप्टन या वाइस कैप्टन भी लेते हैं तो क्या पता ये कुछ धमाल मचा दें। दूसरे ईशान किशन, ईशान किशन को मैं इसलिए रिस्क के पिक में ले रहा हूँ क्योंकि आ, इनका कोई भरोसा नहीं है। ये शुरुआत में ओपन करते हैं और इस वेन्यू पे भी इन्होंने अच्छा खेल रखा है, क्या पता ये कोई ताबड़तोड़ पारी खेल लें आज फिर से और अपनी जो टीम है उसके लिए ये काम कर लें। एक और इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि अब कोई प्रेशर नहीं है मुंबई के ऊपर और मुंबई के बल्लेबाजों पर, वो इसलिए क्योंकि अब प्लेऑफ की रेस से तो ये निकल ही चुके हैं। तो अब ये है कि खुलकर खेल सकते हैं बिना प्रेशर के। तीसरे मेरेडिथ। मेरेडिथ बहुत ही साइलेंट परफॉर्मर लगते हैं मुझे मुंबई के लिए। अगर आप लास्ट के तीन चार मैचेस, तीन मैचेस निकालेंगे तो इन्होंने बहुत अच्छा परफॉर्म किया है, इकोनॉमिकल रहे हैं और इन्होंने विकेट्स भी निकाले हैं टाइम टू टाइम। लास्ट अगर मैच देखें आप जो, तो इन्होंने डेथ ओवर बहुत अच्छे से किया था। तो ये मेरे रिस्क पिक होंगे। अब आता है grand league captain and vice captain options. Captain options में मुझे लगता है शुभमन गिल और मेरेडिथ। आ, वो इसलिए है, शुभमन गिल थोड़े से मेरे रिस्की कैप्टन के तौर पर मैं इन्हें ले रहा हूँ। वो यही है कि इस वेन्यू पे इन्होंने 96 रन की इंपॉर्टेंट पारी तो खेली थी, और दूसरी चीज़ ये कि ये ओपन करते हैं और इस पिच पे थोड़ा सा शुरुआत में फ़ायदा मिल सकता है बैट्समैन को, थोड़ा सा अगर अपने हाथ खोलें और शॉट्स लगाएं तो पिच पर भरोसा किया जा सकता है और वो लंबी पारी खेल सकते हैं। तो इसलिए मैं इनको थोड़ा सा रिस्की कैप्टन के तौर पर ले रहा हूँ। मेरेडिथ अगेन मैंने जैसा कि अभी थोड़ी देर पहले ही बोला कि बहुत अच्छे परफॉर्मर मुझे लग रहे हैं, साइलेंट परफॉर्मर लग रहे हैं, तो कहीं ना कहीं ये विकेट्स निकाल सकते हैं। Vice captain options, vice captain options में मुझे लगता है ईशान किशन और राशिद खान। ईशान किशन अगेन मेरे थोड़े से रिस्की वाइस कैप्टन के तौर पर मैं ले रहा हूँ। ये शुरुआत में उतरते हैं और दूसरी चीज़ ये कि ये ताबड़तोड़ खेल सकते हैं। पिछला जो मैच था थोड़ा सा इन्होंने अपना आक्रामक रूप दिखाया था, 26 रन की पारी खेली थी, लेकिन अचानक से फिर आउट हो गए गलत शॉट खेल के। बट मुझे लगता है कि उसी चीज़ को ये और आगे बढ़ाना चाहेंगे, क्योंकि अब क्या है कि कोई प्रेशर नहीं है, खुल के खेलो और जम के खेलो, कहते हैं ना कि इस पार या उस पार, तो वही वाली बात है कि इसलिए मैं इनको थोड़ा सा पिक कर रहा हूँ ईशान किशन को। दूसरा है राशिद खान। राशिद खान इसलिए क्योंकि एक तो ये जो पिच है यहाँ पर टर्न अच्छा मिल सकता है, और दूसरा ये कि राशिद खान ने इस वेन्यू पे अच्छा परफॉर्म भी किया है, तो कहीं ना कहीं मुझे आज फिर से लगता है कि अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं और स्पिनर्स को डेफिनेटली फ़ायदा है यहाँ पर। आप इन ऑप्शंस को स्वैप भी कर सकते हो, मतलब कैप्टन को वाइस कैप्टन, वाइस कैप्टन को कैप्टन। ये जो मैंने आपको जो ऑप्शंस बताए हैं इनमें से किसी को भी आप कैप्टन या वाइस कैप्टन के तौर पर रख सकते हो, ये आपके ऊपर है। तो ये थी आज के मैच की Fantasy Team analysis. मिलते हैं कल एक और एनालिसिस के साथ, मैच नंबर 53 लखनऊ वर्सेस कोलकाता में। आपको ये वीडियो कैसी लगी लाइक कमेंट करें और शेयर ज़रूर करें, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Keep watching India fantasy.